नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस खास वैज्ञानिक सत्र में, और मैं हूं आपका प्यारा दोस्त Dr. Raja Babu. आप लोग का लगातार प्यार मिल रहा है, ये हमारे लिए उत्साहवर्धक है। विद्वतजनों का लगातार हमारे प्रति सस्नेह आशीर्वाद भी मिल रहे हैं, सुझाव भी मिल रहे हैं और हम आपके सामने अच्छा करने की कोशिश भी कर रहे हैं। अभी हम दोस्तों लगातार एंडोक्राइनोलॉजी में आप लोगों से चर्चा कर रहे हैं पिट्यूटरी ग्लैंड के बारे में। इस कार्यक्रम को देखने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे पहले के एंडोक्राइनोलॉजी के इस भाग में पिट्यूटरी ग्लैंड से संबंधित तमाम पहले की वीडियो को आप जरूर देखें, तब आप समझ पाएंगे कि इन इन हिस्सों को खास के समझने के लिए आपको उसकी जरूरत पड़ेगी ही। तो आप उन्हें देखें, उसके बाद इसे समझें। और एक सबसे पहले मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि आप YouTube के माध्यम से या आप किन्हीं भी सोशल मीडिया के माध्यम से जानकारी जो मिलती है आपको, वैसे दवाओं का खास करके अपने ऊपर प्रयोग ना करें। उसके लिए कुशल चिकित्सक के परामर्श से ही ये जानकारी ठीक है, आप बीमारी को समझ पाएंगे, आप उनके निदान को समझ पाएंगे, लेकिन निदान आप जो चिकित्साकर्मी है उन्हीं के संपर्क में करें। खुद से दवा का आप कभी भी ग्रहण ना करें, कभी भी दवा का दवाओं को ग्रहण ना करें। जानकारी रखें, जानकारी आपके लिए और समूह के लिए जरूरी है जी। तो हम इसी कड़ी में आपके सामने पेश कर रहे हैं आज disease Cause, Symptoms, Treatment of the Pituitary Gland. Pituitary gland में कौन कौन सी बीमारियां होती है, क्या असामान्यता अबनॉर्मलिटी होती है, उसका कारण क्या है, उसके लक्षण क्या है, उसका निदान क्या है और कैसे आप उससे तक जान पाएंगे। तो इसके लिए जब तक कि आप हमारे पिट्यूटरी ग्लैंड के खास उस सत्र को नहीं देख पाएंगे तो आप समझ नहीं पाएंगे कि कहाँ क्या है। वैसे दोस्तों मैंने उस विषय में विषय में आपको लगातार कुछ न कुछ संबंधित बीमारी का वहां मैं आपके जिक्र किया है, लेकिन यहां मैं खास करके पिट्यूटरी ग्लैंड में जो गड़बड़ी आती है और जिसके वजह से आपके हार्मोन पे गड़बड़ी आती है उस पे मैं चर्चा कर रहा हूं। और इसके बाद भी का भी आप पार्ट जरूर देखें क्योंकि इससे आपको खास लाभ मिलेगा। लेकिन फिर से गुजारिश है कि आप स्वयं दवा का पालन ना करें। देखिए, बीमारी क्या अवस्था होती है? बीमारी खास करके उस अवस्था को कहते हैं जब हमारा शरीर असामान्य स्थिति में आ जाती है। असामान्य कहने का मतलब अबनॉर्मलिटी में, वहां तो या तो ज्यादा कुछ होगा या बहुत कम होगा, सामान्य से ज्यादा होगा या सामान्य से कम होगा, तो उस अवस्था को हम लोग बीमारी कहते हैं, उस अवस्था को बीमारी कहते हैं। तो इसीलिए आप इस चीज का ध्यान रखें कि इसमें भी इसमें भी देखिए वैसे हाइपोथैलेमस या पिट्यूटरी की जो, जो भी बीमारियां बहुत कम ही पाई जाती है, लगभग पचास हजार में एक दो मिलेगा, है ना, ज्यादा नहीं, रेयरर है, रेयरर है ये डिजीज मिलना। लेकिन फिर भी आजकल चूंकि हम लोग बहुत ज्यादा खास के पिट्यूटरी ग्लैंड से निकलने वाले हार्मोन की मैं चर्चा कर रहा हूं, बाकी तो मैं चर्चा करूंगा ही विशेष में जो केसेस मिलते हैं उस अनुसार। और देखिए जब भी मैंने बताया आपको बीमारी का जो खास कारण होता है वो ये होता है, एबनॉर्मेलिटी का खास कारण है या तो बहुत ज्यादा या बहुत ज्यादा कम, बहुत ज्यादा कम, या तो आप मान लीजिए कुछ करते ही नहीं है या बहुत ज्यादा करते हैं, तो दोनों की अवस्था जो है बीमारी की अवस्था कहलाती है। अगर अवस्थाएं सामान्य है, सामान्य मतलब कि ज्यादातर आपको कोई दिक्कत महसूस नहीं हो रहा है, तो उस अवस्था को, वैसे इस पर हम खास आपको वीडियो लेक्चर जरूर जारी करेंगे, लेकिन आप एक चीज समझिए कि इसमें मैं सबसे पहले चर्चा कर रहा हूं कि अगर पिट्यूटरी ग्लैंड कम सेक्रेट किया, हाइपो पिट्यूटरिज्म हो गया, हाइपो, हाइपो मतलब कम, हाइपो का मतलब होता है कम, तो हाइपो पिट्यूटरिज्म यानी पिट्यूटरी के जो काम करने की क्षमता है उसमें कमी आ गई। देखिए इसमें दो चीज है, इसमें क्या होगा ओवरऑल कैसे जानेंगे इसको, तो इसको कहता है it is combined deficiency of any of the interpituitary hormone. अगर हमारे पिट्यूटरी हार्मोन के खास करके आगे वाले हिस्से में जो कि ज्यादा सेक्रेशन वहां से है, उसमें अगर कंबाइंड रूप से कमी किसी एक का आगे, मान एक का प्रोडक्शन कम हो गया तो कहेंगे। दूसरा शब्द यहां आता है पैन हाइपोपिट्यूटरिज्म। देखिए ये क्या है कि अगर हमारे इंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से निकलने वाले तमाम हार्मोन में कमी आ गई तो इसे पैन हाइपोपिट्यूटरिज्म कहेंगे। ध्यान रखिए इसका कारण क्या हो सकता है, तो कारण वाले में एक चीज समझा जाएगी, कारण वाले में नाइन आई एस याद रखना, nine I, nine I S. जैसे कि देखिए इन्वेसिव सबसे बड़ा कारण है आक्रमण, जैसे कि होता क्या है कोई बीमारी बहुत तेजी से फैल गई, कुछ किया कुछ काटा हमने और वहां से तेजी से फैल गए, इन्वेसिव अगर कर रहे हैं तो उसमें इंफार्क्शन, रोध गलन, जैसे कि आप देखें कोई बीमारी है ब्लड सप्लाई कम हो गया, धीरे धीरे वो अंग खत्म होते जाएगा या वो टिश्यू डैमेज होगा, नेक्रोसिस होगा, तो इंफार्क्शन के केस में भी आपको गड़बड़ी आएगी। तीसरा कारण है इन्फिल्ट्रेटिव घुसपैठी, यानी कि इन्फ्लामेशन, किसी अंग में सूजन हो गया है ना, स्प्रेडिंग हो गया, तो वैसे केस में आप देखेंगे कि आपको घुसपैठिया जैसे घुसते हैं उस तरीके से भी गड़बड़ी। इंजुरी, कभी चोट, चोट कभार, चोट कभी कभार लग गए तो भी ये कारण है। और इम्यूनोलॉजिक, खास करके रोग प्रतिरोध संबंधी अगर गड़बड़ी आई तो उस केस में भी मिलते हैं। आइट्रोजेनिक, चिकित्सा जनित, कुछ इलाज करा रहे हैं, कुछ दवाओं की वजह से भी गड़बड़ी आ गई तो उस केस में भी आपको ऐसी चीजें मिलेंगी। इन्फेक्शन, कोई संक्रमण हो गया तो भी ऐसे केस में होंगे। एडियोपैथी, कुछ अज्ञात कारणों से भी इसमें गड़बड़ियां आती है। आइसोलेटेड, पृथक कुछ और भी कारण है जिसमें कि हम इसके बाद में व्याख्या भी करेंगे। देखिए इस पर हम सारी बीमारी का खास एक एक करके चर्चा करेंगे आपके वीडियो के माध्यम से, लेकिन आप इसको समझे। कारण इतने भी है, जैसे इसमें कारण क्या है, मान लिया जाए थोड़ा सा कारण है कि आ, जी जैसे इसका एक कारण और है, क्षमा करेंगे जी, तो दूसरा कारण इसका, जैसे इसका कारण मान सकते हैं कि बचपन में बहुत ज्यादा ब्लड लॉस हुआ हो किसी कारणों से, तो भी, या शरीर पे इंजुरी हुआ हो, क्षति हुआ हो किसी कारण से, या ब्रेन का सर्जरी हुआ हो, ऑपरेशन हुआ है इस केस में भी आपको, या गले या सिर का हमने विकिरण चिकित्सा रेडियोथेरेपी कराया है, तो ऐसे केस में भी आपको ये गड़बड़ी मिल सकती है। कुछ दवाएं जैसे नारकोटिक्स, ये ठीक नाइन I S पर ही आधारित है। कुछ नारकोटिक्स हमने यूज किया, इन्फ्लामेशन जैसे कि आपको बता दें कुछ हमने सूजन हो गया या कुछ जेनेटिक जीन में म्यूटेशन आ गया, तो ऐसी गड़बड़ी में आपको ऐसी चीजों में ये गड़बड़ी मिलती ही है, हाइपोपिट्यूटरिज्म मिलती है, लेकिन रेयरर है, बहुत चिंता वाली बात नहीं है, बहुत कम है। तो इसका लक्षण क्या होता है, लक्षण पे हम लोग आते हैं। तो लक्षण आप देखेंगे कि अगर ग्रोथ हार्मोन कम हो गया, मान लीजिए ग्रोथ हार्मोन एंटर पिट्यूटरी से सेक्रेट होता है, उसमें कमी आ गई, तो आदमी को लेथार्जी, सुस्ती बना रहेगा हमेशा, ज्यादातर केस में ऐसा ही रहता है। अगर गोनाडोट्रॉफिक हार्मोन, जी, जिसमें हमने दो हार्मोन बताया था, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन है खास करके, तो वहां भी अगर गड़बड़ी आ रही है तो उसमें भी क्या होगा कि लेथार्जी हो जाएगी, जी, सुस्ती आ जाएगी, लॉस ऑफ लिबिडो, यौन इच्छा में कमी हो जाएगी। तीसरा क्या होगा कि लॉस ऑफ हेयर, बाल झड़ने लगेगा या बहुत कम बाल, या एमोनेरिया महिलाओं में खास करके, वहां मैं चर्चा कर चुका हूं, वैसे आप देखेंगे तो समझेंगे एमोनेरिया यानी कि महिलाओं में मासिक स्राव में कमी या एफिशिएंसी मिलेगी। अगर एड्रीनोकॉर्टिकोट्रॉफिक हार्मोन सेक्रेट हो रहा है कम, एसीटीएच, तो क्या होगा उस केस में, लेथार्जी होगी, सुस्ती रहेगा। पोस्चरल हाइपोटेंशन, जिसमें होता क्या है कि जैसे पोस्चरल हाइपोटेंशन होता है, जब हम खड़े होते हैं तो हमारे क्या होता है ना, ब्लड वापस नीचे की तरफ जाता है फुट में, यहाँ कॉर्टिसोल के उपस्थिति नहीं होगी, जिस कारण क्या होगा कि pooling of blood in the legs और स्टैंडिंग वो क्या है, फेल्योर हो जाएगा, वैसोकंस्ट्रिक्शन नहीं होगा उस केस में। इसके बाद क्या है, पैलर, पीलापन मिलेगा आपको आंख में, है ना, खास करके आप देखेंगे तो ब्लड की कमी हो जाती है। हेयर लॉस जो मैंने बताया, अगर थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन की कमी हो गई तो क्या होगा, वहां भी सुस्ती होगी। एड्रीनो और एंटी डायरेटिक हार्मोन जो वैसोप्रेसिन है, जिस पर हमने चर्चा किया था पिछली बार खास करके, तो वहां अगर कमी हुई तो क्या होगा कि डिस्पेप्सिया, प्यास ज्यादा लगेगा और उसी मात्रा में पानी, खास करके ये सर्जरी के बाद ही ऐसी दशा आती है, जब हम ऑपरेशन के बाद ही ऐसी दशा आती है, लेकिन ये होता है। तो कॉर्टिसोल क्या है कि हमारे लिए रिक्वायर्ड है, खास करके देखेंगे तो कॉर्टिसोल का बहुत जरूरी होता है वाटर नॉर्मल निकालने के लिए किडनी का बहुत जरूरी है इसके लिए। अब इसका मैनेजमेंट क्या करेंगे? देखिए मैनेजमेंट में खुद से मैं बता रहा हूं, लेकिन आप लोग खुद से पालन न करें। इसके लिए आप कुशल चिकित्सक के संपर्क में ही जाएं, उनके सुझाव पे ही करें। हाँ, आप बीमारी जान गए, आप बोलेंगे ये वजह हो सकती है। एक बीमारी के कई कारण होते हैं, डिफरेंशियल डायग्नोसिस काफी ज्यादा होता है, फिर भी आप इसको जानेंगे कि हाँ भाई ये गड़बड़ी है, मुझे लगता है, तो आप देखेंगे। चूंकि जब तक जानेंगे नहीं तो आप एहतियात नहीं बरतेंगे, क्योंकि हमारा ब्रेन वही करता है, आंखें वही करती है जो हमारा ब्रेन जानता है। अगर ब्रेन नहीं जानता है तो हमारी आंखें कुछ नहीं करती है। What the eyes, what the brain knows, eyes does. तो इसमें क्या है कि अगर देखा जाए कि अगर एड्रीनोकॉर्टिकोट्रॉफिक हार्मोन का सिक्रेशन कम हो गया तो ऐसे केस में कॉर्टिसोल यानी हाइड्रोकॉर्टिसोन का इंजेक्शन देंगे या दवा के रूप में यूज करेंगे। अगर थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन का हो गया तो वहां थायरॉक्सिन जी थायराइड रिप्लेसमेंट देंगे, लेकिन असेसमेंट के बाद, सीधे नहीं दे देंगे कि हाँ ये लक्षण आ रहा है, लगता है मुझे हो गया, ऐसा नहीं करने का है ना, एकदम नहीं करना है ये खास करके देखिए। लेकिन एक यहाँ अगर थायराइड थेरेपी कर रहे हैं तो यहाँ एक चीज खास करके ध्यान रखना है कि एड्रिनल इनसफिशियंसी अगर है, ऐसे केस में पहले बहुत डेंजरस हो सकता है अगर आपने थायराइड रिप्लेस कर दिया तो। ऐसे केस में पहले ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स का सप्लीमेंट दे देना है धीरे धीरे, तब जाकर के थायराइड रिप्लेसमेंट करना है, पहले नहीं करना है। लोग क्या करते हैं कि बहुत डेंजरस हो सकता है कि डायरेक्ट अगर चला रहे हैं आप थायराइड, तो जानना है कि कहीं एड्रिनल ग्लैंड का सेक्रेशन तो कम नहीं है, एड्रिनल इंसफिशिएंसी तो नहीं है। इसके बाद ही ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स दे देंगे, उसे जब हमारा नॉर्मल होगा देन हम थायरॉक्सिन वगैरह यूज करेंगे जी। अगर मान लीजिए कि हमारा गोनाडोट्रॉफिक हार्मोन का सेक्रेशन कम हो गया तो क्या करेंगे कि हम उसमें सेक्स हार्मोन रिप्लेसमेंट करेंगे, सेक्स हार्मोन देंगे। और उसमें देखिए मेल को सेक्स हार्मोन कभी भी दे सकते हैं, लेकिन फीमेल को जब भी देंगे ना तो वो पचास वर्ष से नीचे वाले को ही देंगे, पचास वर्ष से ऊपर वाले में हम सेक्स हार्मोन रिप्लेस नहीं करते हैं। गोनाडो अगर ग्रोथ हार्मोन हमारा कम हो रहा है तो सबकुटेनियस इंजेक्शन ग्रोथ हार्मोन का हम यूज करेंगे। इसके कुछ साइड इफेक्ट भी देखे गए हैं, जैसे कि सोडियम रिटेन करना, ऑब्जेक्टिव पेरिफेरल एडिमा, बहुत ज्यादा चारों तरफ जो है आपका ये बढ़ जाना है ना, स्वेलिंग बढ़ जाना। कार्पल टनल सिंड्रोम भी देखा गया है, जिसमें क्या होता है कि आपका जो ये है, हाथ है तो उसमें क्या है नंबनेस आ जाएगा है ना, सूनापन आ जाएगा और टिंगलिंग सेंसेशन, झंझनाहट भी होगी। और आर्म जो है ना पिंच नर्व, मेडियन नर्व में जो कि रिस्ट में होता है, तो यहाँ पिंचिंग करेगा। तो ये कार्पल टनल सिंड्रोम भी इसके साइड इफेक्ट देखे गए। इसलिए जब भी है आप एहतियातन हमेशा चिकित्सा कर्मी के संपर्क में, अच्छे कुशल चिकित्सक के संपर्क में दवा ले, जानकारी रखें, लेकिन स्वतः दवा ना आप उपयोग करें। इसलिए मैं डोज वगैरह पे अभी चर्चा नहीं कर रहा हूं, इसके लिए मैं आपको हमारा फार्माकोलॉजी का विशेष सेक्शन देखें, वहां आपको बहुत सारी जानकारियां मिल जाएगी। एक केस और आता है हाइपर पिट्यूटरिज्म। अगर बहुत ज्यादा सेक्रेशन होने लगा, बहुत ज्यादा सेक्रेशन का कारण है खास करके देखेंगे, लेकिन उसमें बहुत ज्यादा सेक्रेशन होने लगा तो क्या होगा? कहते हैं हाइपर पिट्यूटरिज्म को अगर बहुत ज्यादा, दोनों गड़बड़ी है, अगर ज्यादा हुआ तो भी कम हुआ तो भी दोनों गड़बड़ी है, ध्यान रखेंगे। तो ये एक कंडीशन है जिसमें कि primary hyper secretion of pituitary hormone होता है।
पिट्यूटरी हार्मोन से प्राथमिक तौर पे हाइपर सेक्रेशन, सारे हार्मोन्स जितने भी है बहुत ज्यादा सेक्रेट होने लगेगा। इसका खास करके कारण जो देखा गया है, देखिए मैक्रो एडिनोमा, एडिनोमा जो वर्ड है जनरली ग्लैंड के लिए यूज करते हैं, लेकिन उसमें ओमा लगा है तो साफ है कि ट्यूमर है, यानी कैंसर है। तो पिट्यूटरी एडिनोमा, पिट्यूटरी ग्लैंड में इसका कारण हम एक एक बीमारी की चर्चा करेंगे आपसे, लेकिन पिट्यूटरी एडिनोमा जब 10 मिलीमीटर से ज्यादा का हो जाता है तो मैक्रो एडिनोमा उसे कहते हैं। उस केस में आपको ज्यादातर हाइपर सेक्रेशन देखा गया है। क्या होगा उसमें? एक्सेस सेक्रेशन होगा, हिर्सुटिज्म हो जाएगा। हिर्सुटिज्म में क्या है, महिलाओं में देखेंगे unwanted male pattern hair growth होगा, चेहरा पर, छाती पर, बैक, फीमेल में, फीमेल के बैक पर भी आप देखेंगे बहुत ज्यादा मर्द की तरह उसको दाढ़ी बाल वगैरह मूछें आने लगेंगे। तो हिर्सुटिज्म भी एक लक्षण है। आंख से डबल विजन दिखाई देगा, विजुअल फील्ड लॉस हो जाएगा, बहुत ज्यादा पसीना आएगा। देखेंगे तो आप बहुत लोगों का हाथ में और पांव में पसीना तो ऐसा आता ही है, खास करके कुछ हमारे ऐसे रीजन्स है जहां पसीना खास करके आता ही रहता है, लेकिन ऐसे केस में देखेंगे तो हाथों से हमेशा पसीना आएगा, बहुत ज्यादा पसीना आएगा, तलवों से पसीना आएगा, एक्सेसिव स्वेटिंग उसमें होगा। तो इसका कारण कहीं ना कहीं कि हाइपो हाइपर पिट्यूटरिज्म है, जहां की ज्यादा सेक्रेशन हो रहा है जी। तो उस केस में क्या है, क्या होगा, डिक्रीज लिबिडो। यहां क्या होगा, आप देखेंगे कि सेक्स की इच्छा कम हो जाएगी, लेथार्जी, सुस्तीपन इसमें भी आएगा, सर दर्द रहेगा हमेशा, क्योंकि उसमें बहुत बड़ा ट्यूमर है। मान लीजिए हमेशा मांसपेशियों में कमजोरी नजर आएगी और ब्रिजेबिलिटी होगी। देखिए ब्रिज क्या होता है कि जब कोई भी चोट लगने की इच्छा, बहुत ज्यादा चोट लगना, उसे ब्रिजेबिलिटी कहते हैं। बहुत ज्यादा लगेगा कि थोड़ा सा गए चोट लगे, गिर के, है ना, अंदर ब्लड क्लॉट करने लगा, तो ये एक कारण है। इसके बाद कसिंग सिंड्रोम, हाइपर कॉर्टिसोलिज्म हो जाता है। उस केस में देखेंगे कि अपर बॉडी पार्ट में बहुत ज्यादा एक्यूमुलेशन ऑफ फैट हो जाएगा, फेशियल हेयर बहुत ज्यादा उसे दिखाई देगा, पिंक या पर्पल स्ट्रेच मार्क जी, और उसके एबडमेंट पे दिखाई देगा, आपके पेट वाले हिस्से पर उसको पिंक या स्ट्रेच मार्क दिखाई देगा। चोट लगने की ज्यादा ब्रीजेबिलिटी मैंने बताया, टेंडेंसी टू ब्रूज इजिली, बहुत आसानी से लग जाएगा। और बोन क्या होगा ना ऐसे केस में फ्रेगाइल हो जाएगा, हमेशा टूट इजिली, आसानी से टूट सकता है अगर ज्यादा सेक्रेशन हो रहा है तो। देखिए इसके डायग्नोसिस के लिए खास करके हम लोग क्लिनिकली अगर हाइपर पिट्यूटरिज्म है तो वहां देखते हैं जिग्नेटिज्म या एक्रोमेगाली, खास करके राक्षस जैसे शरीर हो जाना, जियांट जैसे शरीर हो जाना एक लक्षण है। एक्रोमेगाली हो जाना जिसकी मैंने चर्चा किया है और आगे भी चर्चा करूंगा मैं दूसरे सत्र में, या रेडियोग्राफी से एमआरआई कराते हैं और हार्मोन का लेबोरेटरी एग्जामिनेशन कराते हैं। कैसे करेंगे एग्जामिनेशन, क्या करेंगे, इसके लिए आप हमारा पैथोलॉजी का सेक्शन देखें, खास करके पैथोलॉजी का हमारे लेक्चर देखें, वहां आपको जानकारी मिलेंगी कैसे कैसे जांच करते हैं। तो अब क्या है, अगर इसका इलाज क्या करेंगे तो इलाज करने के लिए प्रोलैक्टिनोमा, अगर प्रोलैक्टिनोमा है, प्रोलैक्टिन का बहुत ज्यादा सेक्रेशन है तो उसमें डोपामिन एगोनिस्ट देंगे, एंटागोनिस्ट देंगे, लॉन्ग टर्म लंबा समय डोपामिन एंटागोनिस्ट यूज करेंगे। और अगर यहाँ हो गया तो ट्रांस एस्फेनॉइडल सर्जरी करेंगे पिट्यूटरी ट्यूमर के लिए। तो आप लोगों का प्यार बहुत मिल रहा है, मैं चाहूंगा कि इस पर आप लगातार देखें, समझे। मैं अगले कड़ी में आपसे चर्चा करूंगा इससे जुड़े हुए कुछ सिंड्रोम्स का, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आप देखेंगे बहुत मजा आएगा, समझेंगे, लेकिन स्वतः इलाज ना करेंगे। ऐसा नहीं कि हाँ नहीं डॉक्टर साहब ने बता दिया, डॉक्टर राजा का लेक्चर था, हमने समझा और दवा का मार्केट से गूगल से पढ़ लिए, यूज करने लगे, या किसी भी सोशल मीडिया से किसी ने बता दिया। और खास करके लोग आजकल है कि बीमारी फोन पे ही पूछते हैं, फोन पे ही इलाज चाहते हैं, तो उससे भी दूरी बनाएं। खास करके मैं तो इन चीजों से थोड़ा सा लोगों को बोलता हूं परहेज करें। आप चिकित्सक से अपना स्वास्थ्य परीक्षण, शारीरिक परीक्षण कराएं, क्योंकि शरीर परीक्षण के बाद डॉक्टर इस लेवल पे पहुंचता है कि हमें करना क्या। इस संदेश को आप ज्यादातर समझे कि मुझे करना क्या, पेशेंट को असलियत में है क्या। ये जानकारी है आपके लिए मैंने दिया, आप जानकारी ले, ज्यादा से ज्यादा जानकारी ले ले, और मैं चाहूंगा लोगों को साझा भी करें। ज्यादातर लोग हमारे, मैं चाहता हूं कि हमारे इंडिया के और बिहार के खास के जिन लोग डिप्लोमा होल्डर्स के लिए भी ये मैं लेक्चर दे रहा हूं, वीडियो लेक्चर जारी कर रहा हूं, लोग समझे। तो इसके लिए क्या है ना, एक सिहान सिंड्रोम में अगली बार चर्चा करूंगा, एम्प्टी सेला सिंड्रोम यूज कर, चर्चा करूंगा, कैलमन सिंड्रोम पे चर्चा करूंगा, पिट्यूटरी एपोप्लेक्सी पे चर्चा करूंगा, पिट्यूटरी ट्यूमर पे चर्चा करूंगा, एक्रोमेगाली पे चर्चा करूंगा, प्रोलैक्टिनोमा और डायबिटीज इंसिपिडस पे मैं विस्तार रूप से चर्चा करूंगा। और मैं चाहूंगा कि आप लोगों का प्यार मिले, आप लोग ज्यादातर मुझे बहुत कम दिनों में आप लोगों ने मेरी जो उम्मीदें थी, लोगों की उम्मीदें बहुत ज्यादा भी होती, लेकिन मेरी जो उम्मीदें थी इस चीजों को लेकर के, क्योंकि आजकल पढ़ाई लिखाई के नाम पर तो मेरी फिल्मों का जितना लाइक नहीं मिल, जितना ज्यादा लाइक मिल जाता है तुरंत, और या मेरे बाकी हिस्सों का मैं देखता हूं कि पढ़ाई वाले में लोग गेम ज्यादा खेल लेते हैं लेकिन पढ़ना नहीं चाहते थोड़ी देर के लेक्चर को। तो मैं चाहूंगा कि हमारे लेक्चर्स को आप लगातार देखें, अपना प्यार दें, और जो भी विद्वत जन है, मैं आपका बच्चा हूं और आप लोग चूंकि विद्वता की कहीं कोई सीमा नहीं है, कहीं खत्म नहीं, तो आप लोग प्यार दे और मुझे सुझाव लगातार देते रहे, जहां गड़बड़ी हो कि राजा हो ये करो। और लगातार क्वेश्चंस भी आ रहे हैं, जिनका क्वेश्चंस आ रहे हैं मैं रिलेटिव चैप्टर्स में उस पर जरूर डिस्कशन करूंगा। तो आज इतना ही रखते हैं, मैं अगले चर्चा में जो अभी टॉपिक बताया उस पर चर्चा करूंगा एक एक करके, और खास करके मैं एक और नई दिशा लेकर के आपके बीच आ रहा हूं। मैं कुछ एक्टिंग पे भी चर्चाएं रख रहा हूं लोगों के बीच, कुछ थिएटर पे भी चर्चा रख रहा हूं और बाकी कुछ दर्शन शास्त्र पे भी मैं चर्चा रख रहा हूं। अभी लगातार मैं एक चर्चा की कड़ी में आपके पास मेडिकल हिस्ट्री पे बहुत बृहद पैमाने पे मैं चर्चा कर रहा हूं। छोटे छोटे टॉपिक में ज्यादा लंबा न जाए कि आप देख पाए, बराबर देख पाए, इसके लिए समय ज्यादा आपका नहीं ज्यादा हुए मैं आप लोगों से यहीं अलविदा देता हूं। दीजिए अपने प्यारे डॉक्टर राजा को अलविदा, फिर हम मिलेंगे अगली कड़ी में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, प्रणाम।